वहीं नीतीश मंत्रिमंडल में शामिल नए मंत्रियों को विभाग भी आवंटित कर दिया गया है। मोहम्मद जमा खां को अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री, JDU कोटे से मंत्री बनी लेसी सिंह को उपभोक्ता संरक्षक विभाग, तो वहीं नीरज कुमार सिंह को पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग दिया गया है। विभागों के बंटवारे में क्षेत्र एवं जातीय समीकरण का पूरा ध्यान रखा गया है। आपको बता दें कि सीएम नीतीश कुमार JDU कार्यालय में आज प्रेस वार्ता भी करेंगे। वहीं मंत्री चुने जाने के बाद शहनवाज हुसैन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का धन्यवाद किया है। बताया जा रहा है कि हुसैन पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए पीएम मोदी का आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि मैं हमेशा पार्टी के लिए काम करते आया हूं और आगे भी करता रहूंगा।
अपने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने मुझे इस पद के लायक समझा है। मैं मुझे उन्होंने अपनी सरजमी का पर सेवा करने के लिए भेजा है और जो जिम्मेदारी पार्टी मुझे देने वाली है, सूचना मुझे मिली है, मैं सहर्ष पार्टी की हर बात को हमने।
बढ़ते हैं जमुई की तरफ। जमुई से निर्दलीय विधायक सुमित कुमार सिंह को मंत्री पद में जगह मिलने पर उनके क्षेत्रवासियों में खुशी की लहर है। एक और जहां वो मंत्री पद का शपथ लिए, तो वहीं दूसरी ओर उनके क्षेत्र में कार्यकर्ता पटाखे छोड़कर खुशी जाहिर कर रहे हैं। आपको बता दें कि सुमित सिंह निर्दलीय उम्मीदवार हैं, लेकिन वो JDU की तरफ से मंत्री बनाए गए हैं।
ये कहीं ना कहीं पूरे जमुई जिला वासियों के लिए हर्ष की बात है कि एक युवा नायक जो कहे जाते हैं हमारे सुमित सिंह जी, उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। उनके संघर्ष को मैं तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि कहते हैं संघर्ष बहुत बड़ी चीज़ होती है। वो धैर्य रख करके पूरे निष्ठावान के साथ अपने जनता के बीच में जाकर के उस चुनाव को लड़े, जनता का विश्वास को जीता और आज उन्हें।